हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी लोग? चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर एट, मुँहपटक और धरपटक। तो दो पहलवानों की स्टोरी है ये, मुँहपटक और धरपटक की। तो मुँहपटक और धरपटक दो पहलवान थे। मुँहपटक पहलवान की बड़ी चर्चा थी, उसके जैसा शेख की बाज पहलवान कोई नहीं था, मगर धरपटक पहलवान सचमुच का भारी भरकम व लंबा चौड़ा पहलवान था। मुँहपटक पहलवान, मुँहपटक का मतलब ऐसे याद रखो जो मुंह से ज़्यादा बोलता है, शेखबाजी ज़्यादा करता है, राइट। मुँहपटक पहलवान की प्रशंसा से उससे बड़ी जलन होती थी। एक दिन उससे रहा नहीं गया, उसने एक थैले में अस्सी मन आटा बांधा, उसे पीठ पर लादा और चल पड़ा मुँहपटक से मुकाबला करने के लिए। रास्ते में एक बड़ा तालाब देखकर वो रुक गया। उसे ज़ोरों से भूख लगी। तालाब के किनारे अपनी गठरी रखकर उसने तालाब के पानी में अपना आटा साना। तालाब का आधा पानी उसमें लग गया आटा सानने में। आटा सानकर उसने बड़ा सा गोला बनाकर धरपटक ने अपने मुंह में डाल लिया। पानी पीने धरपटक तालाब में उतरा और तालाब का आधा जो बचा पानी था वो वो पी गया। फिर उसने एक जोरदार डकार ली। पेट भर जाने पर उसे नींद आ गई। वह उसी तालाब के किनारे लेटकर खर्राटे भरने लगा। एक हाथी रोज आकर उस तालाब से पानी पीता था। उस दिन भी हाथी पानी पीने आया। तालाब को सूखा देखकर उसे बहुत गुस्सा आया। वहां पर एक आदमी को लेटा देखकर हाथी ने क्रोध से उसके सिर पर अपना भारी भरकम पैर रख दिया। इससे धरपटक पहलवान की नींद टूट गई। उसने खींचते हुए कहा, अरे अगर तुम सिर ही दबाना चाहते हो तो ज़रा ढंग से दबाओ। जब उसे हाथी के पैर से ज़्यादा फर्क नहीं हुआ, वो ये कह रहा था कि अगर तुम सिर ही दबाना चाहते हो तो ज़रा अच्छे से दबाओ। धरपटक पहलवान की बात सुनकर हाथी को और गुस्सा आ गया। वह अपने उसे अपनी सूंड में लपेटकर उछालने ही जा रहा था कि धरपटक पहलवान ने फुर्ती से उठकर उस हाथी को पकड़कर अपने झोले में डाल लिया और वहां से आगे चल पड़ा। मुँहपटक पहलवान के घर के सामने पहुंचकर धरपटक पहलवान ने आवाज़ लगाई, कहाँ हो मुँहपटक? सुना है तुम बड़े पहलवान हो, हिम्मत है तो मेरे सामने आओ। यह सुनकर मुँहपटक घबरा गया। डर के मारे वह अपने घर में पिछले दरवाजे से निकलकर जंगल में जा छिप गया। मुँहपटक की पत्नी ने बाहर आकर कहा, जी वे तो घर पर नहीं है, कोई पहाड़ ठेलने गए हैं। मतलब वे पहाड़ को आगे बढ़ाने गए हैं, ठेलने गए हैं। धरपकटक ने झोले से हाथी को निकालकर उसके आंगन में फेंकते हुए कहा, इसे अपने पति को दिखाना और कहना कि धरपटक पहलवान उससे जोर आजमाना चाहता है। तो जो उनके झोले में हाथी था उसे आंगन में फेंक दिया और कहा, उसे चैलेंज देकर आया मुँहपटक को कि उसकी वाइफ से कि उससे बोलना कि मैं जो है उससे हाथ आजमाना चाहता हूँ।
ऐसी विचित्र बात सुनकर मुँहपटक की पत्नी और उसका बेटा घबरा गए। लेकिन मुँहपटक का बेटा भी अपने पिता की तरह चालाक था। उसने अपनी कर्कश आवाज़ में चीखते हुए कहा, अरे माँ, इस आदमी ने मेरी ओर एक चूहा फेंक दिया है, अब बताओ मैं क्या करूँ? तो वो थोड़ा सा और ज़्यादा दिमागदार था तो घबरा तो गए थे, लेकिन उसने थोड़ा सा चतुराई से काम लिया और उसने बोला कि इसने तो चूहा फेंका है मेरी तरफ, मैं क्या करूँ इसका? उसकी माँ बोली, घबराओ मत बेटा, अपने पिता को आने दो, वही इस आदमी से निपटेंगे। फिलहाल इस चूहे को झाड़ू मारकर फेंक दो। इसके बाद झाड़ू लगने की आवाज़ आने लगी। फिर उस लड़के ने कहा, माँ, यह चूहा तो नाली में गिर पड़ा। धरपटक पहलवान सोचने लगा, जिसका बच्चा इतना ताकतवर है वह स्वयं भी ज़रूर मेरे जैसा ही बलशाली होगा। तो वो कंफ्यूज हो गया कि मुझे लड़ना चाहिए या नहीं लड़ना चाहिए। मुँहपटक के घर के सामने काफ़ी ऊंचा ताड़ का पेड़ था। धरपटक ने पेड़ को उखाड़ कर कहा, ओ छोकरे, अपने पिता से कहना मुझे एक छड़ी की ज़रूरत थी, इसलिए मैं इस इसे लेकर जा रहा हूँ। बालक ने पलटकर जोर से कहा, माँ देख रही हो, यह दुष्ट आदमी मेरे पिता की दंत खोदनी सीख लेकर भाग रहा है। मतलब वो छड़ी बोल रहा था और उसने कहा कि जो दंत खोदनी सीख होती है जिससे दांत कुरेदते हैं, वो सीख लेकर जो है वो भाग रहा है। इतने बड़े पेड़ को सीख कहता देखकर धरपटक की आंखें अचरज से फैल गईं। वह तुरंत वहां से भाग खड़ा हुआ। मुँहपटक ने घर लौटकर अपने बेटे से पूछा, कहाँ गया वो आदमी? बेटे ने कहा, वह हमारा ताड़ का पेड़ उखाड़कर यहाँ से भाग गया। मुँहपटक ने मुंह बनाकर पूछा, तुमने उससे कुछ कहा नहीं? बेटे ने जवाब दिया, जब वह लेकर भाग ही रहा था तो मैं उससे क्या कहता। बेटे की बात सुनकर मुँहपटक को बहुत गुस्सा आया। वह बोला, मेरा बेटा होकर भी तुमने मेरा नाम डुबो दिया। क्या तुम उसे कोई मुंह तोड़ जवाब नहीं दे सकते थे? चलो तुम्हें ले जाकर नदी में फेंक देता हूँ मैं। नदी गांव से बहुत दूर थी। वह सोच रहा था कि जहाँ भी उसका बेटा घबरा कर रोएगा वह उसे चेतावनी देकर माफ़ कर देगा। मतलब वो ऐसा दिखा रहा था कि मैं नदी में फेंकने जा रहा हूँ और जहाँ माफ़ी मांगेगा वहाँ उसे माफ़ कर दूंगा। बेटे को वह सिर्फ डराना चाहता था, लेकिन रास्ते पर उसका बेटा रोया ही नहीं, ना उसने कुछ कहा। मुँह पटक ने उसे डराने के लिए कहा, हम नदी में किनारे आ पहुँचे हैं। बेटे ने झट से कहा, हाँ पिताजी, मुझे भी लहरों के छींटे लग रहे हैं। मतलब मुझे समझ में आ गया कि नदी जो है आ गई। इस जवाब से मुँहपटक को बहुत हैरानी हुई। उसने अपने बेटे को कंधे से उतार कर पूछा, जरा सच सच बता तो, तुमने उस आदमी से कुछ कहा था या नहीं? बेटे ने कहा, उससे तो मैंने कुछ नहीं कहा था, मगर चिल्लाकर मैंने अपनी माँ से ज़रूर कहा था कि वह दुष्ट मेरे पिता की दंत खोदनी सीख लेकर भाग रहा है। मुँह पटक ने अपने बेटे की पीठ थपथपा कर कहा, शाबाश, तुम बिल्कुल मेरे जैसे ही हो। इसके बाद वे दोनों वापस घर लौट आए। तो देखा बच्चों, कितनी इंटरेस्टिंग स्टोरी थी मुँह पटक और धरपटक की। एक शरीर से बलशाली था और एक दिमाग से बलशाली था। मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you so much.